अगर आप किसी भी गवर्नमेंट योजना का पैसा dbt के माध्यम से लेना चाहते हैं तो आपको ये वाला फॉर्म जो दिखाई दे रहा है फॉर्म फिलअप करके आपके बैंक में जमा करना होता है। ये वाला फॉर्म आप हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आप गूगल पर टाइप करेंगे NPCI फॉर्म तो भी ये फॉर्म आ जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। गवर्नमेंट योजना जैसे scholarship, स्टूडेंट की scholarship होगी, Madhya Pradesh mein ladli bahana yojana चल रही है, उसके लिए भी आपका खाता आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, साथ में इसका dbt enable भी होना चाहिए। ये अगर नहीं है तो आपको किसी भी योजना का पैसा नहीं मिलने वाला है, क्योंकि इन फ्यूचर सभी योजनाओं का पैसा dbt के माध्यम से दिया जाने वाला है। इसलिए आपको ये फॉर्म फिलअप करके आपके बैंक में जमा करना था। फॉर्म किस तरह से भरना है, कैसे भरना है, कैसे जमा करना है, क्या साथ में इसमें डॉक्यूमेंट लगाने हैं, वो कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ये Form Download कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पर आपकी बैंक, जिस बैंक का आपका नाम, जिस बैंक में आप खाता enable कराना चाहते हैं अपना dbt, वाला बैंक का नाम यहाँ पर लिख देंगे। जैसे हमारे बैंक का नाम है बैंक ऑफ इंडिया, हम इस तरह से बैंक ऑफ इंडिया इस तरह से लिख देंगे। अगर आप इसे हिंदी में फिलअप करना चाहते हैं तो हिंदी में भी फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर आपके बैंक ऑफिस यानी आपका बैंक ब्रांच कौन सा है, उस बैंक का नाम आपको यहाँ पर लिख देना है। उसका ब्रांच यानी उसका सिटी का नाम यहाँ पर आपको लिख देना है। उसके बाद में यहाँ पर आपको आपका अकाउंट नंबर लिख देना है। जो भी आपका चालू अकाउंट नंबर है वाला अकाउंट नंबर आप यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद में जो भी आपका बैंक खाते में आपका नाम लिखा हुआ है सेम वाला नाम आप यहाँ पर लिख देंगे। इस तरह से आपको नाम लिख देना है। जो भी आपका नाम है, जो आपके पासबुक में लिखा है, प्रिंटेड है वाला नाम आप यहाँ पर फिलअप कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको आपका सिग्नेचर कर देना होता है। इस तरह से आप अपना सिग्नेचर कर देंगे। ये मैं एक डेमो फॉर्म भर के बता रहा हूँ। इस तरह से अपना सिग्नेचर कर देना है। अगर आप अंगूठा लगाते हैं तो यहाँ पर आप अपना अंगूठा लगा देंगे। उसके बाद में यहाँ पर आना है। ये आपका आधार लिंक के लिए हमने फिलअप किया, आपका आधार कार्ड इसके जरिए से लिंक कर दिया जाएगा। अब आपका dbt enable करने के लिए देखिए dbt enable करना है। अब इनमें चार ऑप्शन दिए गए, चार में से आपको सिर्फ एक पर टिक लगाना है। अगर आपका कहीं भी किसी भी बैंक में अभी तक dbt enable नहीं है और आप enable कराना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले आपका जो जिस खाते से आप dbt enable कराना चाहते हैं वाला खाता नंबर यहाँ पर लिख देंगे। इस तरह से पूरा आपका जो खाता नंबर है वाला खाता नंबर आप यहाँ पर लिख देंगे और इस पर ऐसा इस तरह से टिक लगा देंगे। और यहाँ पर टिक लगाने के बाद यहाँ पर नीचे आपको सिग्नेचर करना होता है। यहाँ पर ये देखिए सिग्नेचर होता है, अगर आप सिग्नेचर करते हैं तो सिग्नेचर कर देंगे। इस तरह से जो भी आपका सिग्नेचर है वो सिग्नेचर यहाँ कर देंगे। थंब इंप्रेशन यानी अगर आप अंगूठा लगाते हैं तो यहाँ पर अंगूठा लगा देंगे। यहाँ पर आपको आपका नाम फिलअप कर देना होता है। इसके बाद में यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर है, एक मोबाइल नंबर जो पहले से लिंक है अगर वो देना चाहते हैं तो वो दे सकते हैं। इसके अलावा अगर आप नया मोबाइल नंबर भी लिंक कराना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं। ईमेल आईडी अगर आपके पास है तो दे सकते हैं। यहाँ पर आपको कॉपी ऑफ आधार यानी आधार कार्ड की फोटोकॉपी लगाना होती है। अगर आप बैंक पासबुक की फोटोकॉपी भी लगा देते हैं तो बेहतर है, यानी आपको आधार कार्ड और बैंक पासबुक दोनों की फोटोकॉपी यहाँ पर लगा देना है। इसके बाद में अगर यहाँ आपका खाता पहले से ही किसी अन्य बैंक में dbt के लिए enable है तो आपको दूसरा वाला टिक लगाना है। आप जिस बैंक में enable है उस बैंक का नाम और खाता नंबर यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद में उसका आईआईएन नंबर भी यहाँ पर लिखना होता है। आईआईएन नंबर आप जिस बैंक में आपका खाता पहले से enable है वो वाले बैंक में जाएंगे, वहाँ पर जाके बोलेंगे हमारे बैंक खाते का dbt enable है, इसका आईआईएन नंबर आप मुझे दे दीजिए, तो वो बैंक ब्रांच से आपको आईआईएन नंबर मिल जाएगा और आप वहाँ से इसे ट्रांसफ़र करवा के ये वाली जो बैंक जिसमें आप dbt enable कराना चाहते हैं वहाँ पर उसे सबमिट कर देंगे और दूसरे पर टिक लगा देंगे। इस तरह से दो और ऑप्शन है, आपको इनमें कुछ नहीं करना है। सिर्फ आपको अगर dbt enable कराना है, जैसे Madhya Pradesh mein ladli bahana yojana चल रही है, उसके लिए आपका आधार कार्ड आपके खाते से लिंक होना चाहिए, साथ में आपका dbt enable भी होना चाहिए, तो ही आपका पैसा आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। इसलिए आपको यह वाला फॉर्म सही सही भर के अपनी बैंक ब्रांच जहां पर भी आपका खाता है वहां पर आपको ये फॉर्म सबमिट कर देना है। बहुत ही आसान है। यहाँ पर आपका जो मैंने पूरी डिटेल बताई है, इस तरह से आपको यहाँ पर भर के इसे अपने ब्रांच में जमा कर देना होता है। जिस तारीख को आप जमा कर रहे हैं वाली तारीख यहाँ पर आप लिख देंगे, यहाँ पर फिलअप हो जाएगी। इस तरह से पूरा फॉर्म ये फिलअप हो जाएगा। और आप अगर किसी बीसी के थ्रू आए हैं तो बीसी का यहाँ पर सील सिग्नेचर भी किया जाता है, उसमें फिर आपको यहाँ पर सील आपका जो सिग्नेचर है थंब इंप्रेशन यहाँ पर लगाना होता है। लेकिन अगर आप यहाँ पर नहीं भी लगाते हैं, सिर्फ इतना जो मैंने बताया है इतना फॉर्म आप भर कर अपने बैंक में दे देते हैं तो आपका खाता आधार से लिंक हो जाएगा, साथ में NPCI यानी dbt enable भी कर दिया जाएगा और जल्द से जल्द आपके खाते को dbt से इन्हें जोड़ दिया जाएगा। फिर किसी भी योजना का पैसा, चाहे आपका scholarship का पैसा हो या फिर ladli behna yojana का या फिर किसी भी योजना का जो dbt के माध्यम से पैसा आता है आपका इसी खाते में आएगा। अब पहले से अगर आपका है तो आप उसे हटाकर इस तरह से इसमें भी लिंक कर सकते हैं। अब आप समझ गए होंगे कि आपका खाता आधार कार्ड से किस तरह से लिंक करना है, साथ में dbt enable किस तरह से करना है। आशा करते हैं आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक share, चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलें। अब भी अगर आपके मन में कुछ सवाल है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।